हेलो वीवर्स, असलाम अलीकूम, वेलकम बैक टो में चैनल, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जे इस कुर्टे की पॉकिट किस तरीके से कट करते हैं और उसको इस्टिच कैसे करते हैं, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर लेंग ले ली है 19 वैसे मेरे पास फैब्रीक इतना ही था, इसलिए मैंने इतना लिया हुआ है, अदर्वाइस आप 20 इंच का भी ले सकते हो, इसके बाद हमने कुछ इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है, तक हमारे जो पॉकिट है वो दोनों ही साइड से एक्वल हो, तो यहाँ यहाँ पर हमने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है, और इसके बाल हमने वेट चेक कर लेना है, यहाँ पर मैंने 7 इंच रखा हुआ है, अब इसको हम कट कर लेंगे, बहुत ही ईजी साइज सेब आप लोग के साथ शेयर कर रहे हूं, वीडियो फुल वाच और अगर आपको समझ आएगी, तो आप लोग एक बर अपना कमेंट जरूर ड्रॉप करिएगा, कि आपको समझ में आया है या नहीं आया, तो आप लोग मुझे जरूर बताइएगा, दोनों ही साइड से हमने एक्स्रा वाली फाबरिक को कट कर लेना है, जो किया पर हमने इ एक इंच का मार्क लगाना है, और एक इंच का मार्क लगाने के बाद गूल का हलका सा शेप दे देना है, यह हमारा उपर वाला साइड होगा, अब इसको हम कट कर लेंगे, तो यहाँ पर देखिए हमने पॉकिट को कट कर लिया है, अब नीचे साइड का जो जॉइन वाला पार्ट है, इसको भी हम अलग कर लेंगे, क्योंकि यह हमारी दोनों ही साइड की पॉकिट है, तो मैंने यहाँ पर दो साइड की पॉकिट एक साथ कट करी है, अगर आप सिं इंगल भी कट कर सकते हो, चलिए अब इसको स्टिश करके दिखाते हैं, सबसे पहले हमने कुछ इस तरीके से नीचे की साइड से फोल्ड कर लेना है, और फोल्ड करने के बाद हमने क्या करना है, दोनों साइड से एक एक इंच लेते हुए इस पे सिलाई चला लेना है, और स सिलाई को हमें लॉक कर लेना है तो एक साइड हमने सिलाई लगा ली है अब इसी तरीके से हमें दूसरी साइड पे सिलाई लगाना है और ध्यान रहें यह हमें रॉंग साइड पे सिलाई लगाना होगा तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है और यह सिलाई लगाने के बाद में एक्स्ट्रा फैब्रिक साइट से हम कट कर देंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से दोनों ही साइट से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है अब इसको हम pocket को पलेट लेंगे और सीधा कर लेंगे corner बहुत ही अच्छे से हमको इसको पलेट लेना है तो यहाँ पर हमने pocket सीधी कर ली है अब हमने ये वाला part जो open रखा हुआ है इसको fold कर लेना है fold करके इसमें सीधी सी सिलाई चला देना है तो यहाँ पर देखे मैं थोड़ा सा V-shape में देने वाली हूँ जैसे आप तावीजी बनाते हो neck pattern इसका तो वैसे ही हमको इसको stitch कर लेना है और जो भी extra thread वगरा है उसको भी साथ में cut कर दे जाना है तो अब दूसरा साइट भी से तरीके से पहले हम सिलाई लगा लेंगे तो यहाँ पर हमने दूसरा साइट सिलाई लगा लिया है अब यह सिलाई के बाद में हमने extra thread cut कर लेना है और अब हमें V का shape देना है तो एक corner से में उठाना है और दो fold का fabric करना है और फिर इसके बाद same हमको दूसरा साइट लेना है दूसरा साइट भी दो fold करके सिलाई लगा देना है इसको हमें पूरा V shape बना देना है ताकि हम इसको easily तरीके से अपने कुर्टे पे लगा सके तो हमने यहाँ पर pocket ready कर ली है अब यह pocket हमने क्या करना है अपने कुर्टे पे लगाना है तो सबसे पहले यहाँ पर देखे हमने कुर्टे का part जो है वो ready कर रखा है और यहाँ से हमको पहले slit के पास से कुछ इस तरीके से fold कर देना है fold के बाद में हम इस पे pin up कर लेंगे ताकि यह हमारा equal रहे इसी सबसे हमारे कुर्टे में finishing आती है तो यहाँ पर हमने जो pocket वाला area है जहां से हम हाथ का gap रखा हुआ है तो वहाँ से हमने pin up कर लिया है फिर pocket का center बना लेना है पॉकिट का center बनाने के बाद में अब हमें कुर्टे के center पे रखना है यह देखे जो हमने pocket बनाया है अब इसको हमें एक corner से सिलाई लगाना स्टार्ट करना है लॉक करते हुए दूसरी side पे हमें भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है सीधा लगाना है सिलाई कुछ इस तरीके से double lock कर लेना है तो यहां पर हमने pocket को इस तरीके से रखते हुए इस पे सिलाई लगा लिया है सिलाई लगाने के बाद में अब हमें इसको बिल्कुल straight कर लेना है कोई भी side से कपड़ा हमारा ना दबा रहे fold भी ना हो और इसको हमने जो pocket वाला उपर वाला area है कुछ इस तरीके से रखना है और यह रखने के बाद में हमको pocket पे सिलाई लगाना है और pocket का shape भी देना है ताकि हमारा जो right side का fabric है उसका pocket का लुक हमारा बिल्कुल cross में आए तो हमने इसी तरीके से जिस shape में हमने pocket ready किया है उसी shape में हमको इसको भी सिलाई लगा लेना है ध्यान रहें नीचे का fabric बिल्कुल fold नहीं होना चाहिए अब दूसरी side भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है इसका final result भी मैं आप लोगों के साथ share करूंगी तो आप लोग इंट तक रहिएगा वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज आप अभी ही like कर दें बाद में आप लोग भोल जाते हो और पसंद आई हो समझ में आया तो यह देखिए हमने यहाँ pocket को दूसरा side लॉग कर लेना है देखते हुए यहाँ पर हमने pocket को लॉग कर लिया है अब मैं इसको आपको सीधा करके दिखाती हूँ तो यह देखिए सीधा करने के बाद में हमारा जो pocket है कुछ इस तरीके से आया है बहुती फिनिशिंग के साथ में ready हो चुका है हमारा pocket और आप देख सकते हो नीचे भी हमने अच्छे से इसको पैक कर दिया है तो वीडियो पसंद आपको